इसका कुछ कुछ डिजाइन ना इंटीरियर से भी आ, मैच करता है, क्योंकि
बंगला अमिताभ बच्चन के घर के भी कई गुना महंगा है। इसी बीच उसके और रीना रॉय के अफेयर की चर्चा शुरू हो गई। चुनाव लड़ा जिसमें शत्रुघन सिन्हा पच्चीस हजार मतों के अंतर हार गए।
Welcome back to blog channel, आप सभी का स्वागत करते हैं इस प्यारे से ब्लॉग में। मैं मैं फिर से आ चुका जू हूँ। ये नौ नंबर गली में मैं स्थिर हूँ। नौ नंबर गली ही में ही आ, रामायणा है, जो कि shatrughan sinha का घर है, आवास है। वो बहुत ही फेमस एक्टर हुआ करते थे नाइन्टी के दशक में। अभी वो पॉलिटिशियन हो चुके, वो बिहार से बिलोंग करते, बिहारी बाबू भी बोला जाता है उसको। इस रामायणा में ही आ, वो shatrughan sinha, sonakshi sinha, love and कुश पूरे फैमिली के साथ इसी में रहते हैं। जो मेरे पीछे आपको दिख रहा है ना रामायणा, इसी में पूरे फैमिली के साथ वो shatrughan sinha रहते हैं। और ये एरिया बहुत ही hi fi and posh area में से एक है। इस एरिया में बहुत बड़े बहुत बड़े बड़े सेलिब्रिटी एंड बिजनेसमैन he survive कर सकते हैं, हर कोई सर्वाइव करना मुश्किल है। shatrughan sinha अपने ज़माने में बहुत ही फेमस एक्टर हुआ करता था। वो बहुत टॉप टॉप की मूवी दे चुके हैं, उसके एक्टिंग का हर कोई आ, कायल थे जिस समय वो एक्टिंग करते थे। अभी फ़िलहाल वो वही पॉलिटिशियन हो चुके हैं और पॉलिटिक्स में ज़्यादातर वो नज़र भी आते हैं। वो मूवी से बहुत दूर जा चुके हैं। कहावत भी है ना, रिटायर अभिनेता ही नेता बनता है, तो वही रिटायर हो चुके अभिनेता अब वो नेता के किरदार में नजर आते हैं। तो चलिए जानते हैं shatrughan sinha एंड sonakshi sinha का लाइफ स्टाइल के बारे में। दोनों को बायोग्राफी आपको इस ब्लॉग में देखने को मिलेगा। ये बंगला का क्या प्राइस है वो आपको पता चलेगा, उसके उसके टोटल कार कलेक्शन के बारे में बताऊंगा, उसका टोटल net worth के बारे में बताऊंगा। इस ब्लॉग पर शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें एंड कमेंट करके जरूर बताइए ब्लॉग कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं और दिखाते हैं रामायणा। Let's start. ये जुहू का एरिया आपको दिख रहा होगा, काफ़ी hi fi and posh area है। जुहू का नौ नंबर रास्ता, नौ नंबर गली है। इसी गली में स्थित है रामायणा, जो आपको सामने दिख रहे हैं ये बंगला, यही रामायणा है। इसी में बॉलीवुड के दिग्गज अभिनेता, नाइन्टी के दिग्गज अभिनेता shatrughan sinha और अभी के दिग्गज अभिनेत्री sonakshi sinha एंड उसके दो भाई लव एंड कुश रहते हैं। ये घर पूरा उनका ही, इस पूरे घर में वो पूरे फैमिली के साथ रहती है। बहुत लंबी सी टावर है और इसका कुछ कुछ डिज़ाइन ना इंटीरियर से भी आ, मैच करता है, क्योंकि ऊपर भी ग्रीनरी लगाया गया, ऐसे कुछ इंटीरियर का भी डिज़ाइन किया गया, कुछ कुछ मैच करता है, इसके लिए मैं बता दिया। उसके जस्ट बाजू में रोहित शेट्टी टावर है, उसके जस्ट रोहित शेट्टी रहते हैं और उसके जस्ट पहले रामायण है जिसमें shatrughan sinha पूरे फैमिली के साथ रहते हैं। और ये आ, बहुत ही हाई फाई एरिया है। चलिए सामने भी आपको जाके दिखाते हैं इस मकान का, इस मकान से आपको रूबरू करवाते हैं। तो कुछ इस तरह से आ, फ्रंट से दिखता है, जो बराबर अक्षर में रामायण लिखा गया। ये घर का नाम भी रामायण है और इस घर के जो अंदर रहते उसका उसका भी नाम रामायण से रिलेट कुछ है, जैसे जैसे रामायण, शत्रुघ्न, शत्रुघ्न, लव एंड कुश सब कोई रामायण से रिलेट करके नाम रखा और इसलिए इस घर का भी नाम रामायणा रखा गया। ये बहुत लंबी सी टावर है और काफ़ी खूबसूरत लगता है देखने में। आ, देख सकते काफ़ी लंबा, काफ़ी बड़ा बड़ा अक्षर में रामायण भी लिखा गया है। तो चलिए जानते हैं इस घर के प्राइस के बारे में। और ये जो बाजू बाजू में आपको दिख रहा है ये शेट्टी टावर है जिसमें रोहित शेट्टी रहते, बहुत बड़ा डायरेक्टर है। तो चलिए जानते हैं शत्रुघन सिन्हा के लाइफ स्टाइल के बारे में, sonakshi sinha के लाइफ स्टाइल के बारे में एंड उसके बायोग्राफी के बारे में जानते हैं। Let's start.
Shatrughan Sinha का जन्म नौ दिसंबर उन्नीस सौ पैंतालीस को बिहार की राजधानी पटना में एक कायस्थ परिवार में हुआ था। सिन्हा के पिता का नाम भुवनेश्वरी प्रसाद सिन्हा है और माता का नाम श्यामा देवी सिन्हा है। वो अपने चारों भाई में सबसे छोटे हैं। सबसे अनोखी बात यह है कि उनके चारों भाई का नाम राजा दशरथ के चारों पुत्र के नाम के आधार पर रखा गया है। पहला बेटा का नाम राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न, ये चौथे नंबर के हैं। और शत्रुघन सिन्हा अपने बेटे का नाम भी ना लवकुश रखा है, जो राम के बेटे हैं। और वो ये इनका दोनों बेटा जुड़वा है, जैसे राम के जुड़वा थे वैसे शत्रुघन सिन्हा का भी बेटा जुड़वा है, उनका भी नाम लवकुश और इनका बंगला का नाम भी रामायण है। तो पूरा कास्ट ना रामायण पे ही आधारित है। शत्रुघन सिन्हा ने अपनी स्कूलिंग की पढ़ाई पटना से की। उन्होंने पटना के साइंस कॉलेज से स्नातक उतरने की। इसके बाद वे पुणे के फिल्म एंड टेलीविज़न इंस्टीट्यूट के छात्र भी रहे हैं। वर्तमान में उसके नाम से इस इंस्टीट्यूट में डिप्लोमा छात्र को छात्रवृत्ति दी जाती है। उसका विवाह पूर्व मिस इंडिया पूनम सिन्हा से हुआ है। शत्रुघ्न के दो जुड़वा बेटे हैं, लव और कुश, जबकि एक बेटी sonakshi sinha है, जो फिल्म में काफ़ी सफल अभिनेत्री बन चुकी है। टैलेंट उसके बचपन से ही भरा पड़ा था। वे बचपन में चालीस से ज़्यादा कलाकार की आवाज़ नकल करते थे। उसके पसंदीदा अभिनेता राज कपूर और पसंदीदा अभिनेत्री नरगिस थी। शत्रुघन सिन्हा ने दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में एक सौ इकतीस करोड़ की प्रॉपर्टी की घोषणा की थी। शत्रुघ्न ने मुंबई से लेकर पुणे, दिल्ली, गुरुग्राम और पटना तक नौ फ्लैट बंगले खरीद रखे हैं। इनकी कुल कीमत पच्चीस पॉइंट सेवन फाइव करोड़ रुपया बताया जा रहा है। इसके अलावा मुंबई के जुहू में बना इसका आलीशान बंगला रामायणा है, जो आपके सामने दिखाई दे रही है। इनकी कीमत करोड़ों में है। इस बंगलों को शत्रुघन सिन्हा रेसिडेंशियल और ऑफिस दोनों तरह से इस्तेमाल करते हैं। इन्होंने यह बंगला अड़तालीस साल पहले उन्नीस सौ बहत्तर में खरीदा था और उस वक्त भी इसका कीमत करोड़ों में था। शत्रुघन सिन्हा ने पहला घर शादी के महज आठ साल पहले ही खरीदा था। बंगला खरीदने के आठ साल बाद उन्नीस सौ अस्सी में उस उन्होंने सोनाक्षी की मां पूनम से शादी की। जुहू के J B P D scheme में स्थित यह बंगला अमिताभ बच्चन के घर के भी कई गुना महंगा है। दरअसल अमिताभ ने अठारह फरवरी उन्नीस सौ पचहत्तर को जुहू में प्रतीक्षा नाम का बंगला खरीदा था, जिसका कीमत महज आठ लाख रुपया बताया जा रहा है, जबकि शत्रुघ्न ने बंगले की कीमत उस दौर में करोड़ों रुपया था। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक शत्रुघ्न सिन्हा के पास पटना स्थित लवकुश टावर में एक पॉइंट दो पाँच करोड़ रुपया का फ्लैट है। वे इसे ऑफिस के तौर पर इस्तेमाल करते हैं। इस, इसके अलावा उसके पास पुणे में पाँच करोड़ का वेयर हाउस भी है। शत्रुघ्न ने उन्नीस सौ नवासी में मुंबई में मड आइलैंड में प्रॉपर्टी खरीदी थी, जिसकी कीमत नौ पॉइंट आठ करोड़ रुपया है। वहीं इनकी वाइफ पूनम ने दो हज़ार चार में पुणे में पंद्रह करोड़ की प्रॉपर्टी खरीदी थी। इसके अलावा देहरादून में भी इसकी ज़मीन है और जिसकी कीमत साठ लाख रुपया बताया जाता है। शत्रुघ्न सिन्हा कारों के बहुत शौकीन है। इसके कलेक्शन में छब्बीस हज़ार रुपये की पुरानी एम्बेसडर से लेके उनकी वाइफ द्वारा खरीदी गई दो हज़ार तेरह में सत्तावन लाख की मर्सिडीज तक शामिल है। इसके अलावा इसके पास Toyota Fortuner, Toyota Camry, Innova, Mahindra Scorpio, Honda City जैसे कारें शामिल है। उन्नीस सौ इकहत्तर फिल्म मेरे सपने से सफलता का स्वाद चखने वाले शत्रुघ्न इससे पहले कई फिल्में में छोटी भूमिका कर चुके हैं। उसकी दूसरी सफल फिल्म उन्नीस सौ तिहत्तर में आई सफल थी, जिसमें उनके साथ पूनम ने कास्ट किया था, जो बाद में शत्रुघ्न सिन्हा की पत्नी बनी। शत्रुघ्न सिन्हा को जहां उनकी अदाकारी के लिए जाना जाता है, वहीं बुलंद आवाज़ के कारण भी कई डायलॉग फेमस हैं। शत्रुघ्न सिन्हा का इच्छा बचपन से ही फिल्मों में काम करने की थी। अपने पिता की इच्छा को दरकिनार कर हुए film and television institute of Pune में प्रवेश लिया। वहां से ट्रेनिंग लेने के बाद फिल्म में कोशिश करने लगे, लेकिन कटे होंठ के कारण किस्मत साथ नहीं दे रही थी। ऐसे में वे प्लास्टिक सर्जरी करने का सोचने लगा। तभी देवानंद ने उन्हें ऐसा करने से मना कर दिया था। उन्होंने वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में फिल्म साजन से अपने करियर की शुरुआत किया था। इसी बीच उसके और रीना रॉय के अफेयर की चर्चा शुरू हो गई, लेकिन यह अफेयर ज़्यादा दिन तक नहीं चला। इसके बाद उनका नाम पूनम से जोड़ा जाने लगा। पूनम उनके साथ आ, फिल्म इंस्टीट्यूट पुणे में साथ पढ़ती थी। वर्ष उन्नीस सौ बानवे में नई दिल्ली में उपचुनाव में अपने प्रिय मित्र अभिनेता राजेश खन्ना के खिलाफ चुनाव लड़ा, जिसमें शत्रुघ्न सिन्हा पच्चीस हजार मतों के अंतर हार गए। प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी सरकार के अंतर्गत कैबिनेट मंत्री बने। उन्होंने स्वास्थ्य और परिवार कल्याण विभाग दो हज़ार तीन चार और अगस्त दो हज़ार चार का प्रभार संभाला गया। मई दो हज़ार छह में भाजपा संस्कृति और कला विज्ञान के प्रमुख नियुक्त किए गए। दो हज़ार नौ में भारतीय आम चुनाव बिहार की पटना साहिब लोकसभा क्षेत्र से जीत दर्ज कराई। उन्होंने अभिनेता शेखर सुमन को कुल तीन लाख बारह हजार छः सौ बयालीस मतों से पराजित किया था। दो हज़ार चौदह में भारतीय आम चुनाव में पुनः पटना साहिब से लोकसभा क्षेत्र सीट पर विजय प्राप्त किया। शत्रुघ्न सिन्हा के पुरस्कार की बात करें तो उन्नीस सौ तिहत्तर में फिल्म तन्हाई के लिए सर्वश्रेष्ठ सहायक अभिनेता के Bangla film journalist association award से सम्मानित किया गया। दो हज़ार तीन में स्टारडस्ट पत्रिका द्वारा लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया गया। दो हज़ार सात में राष्ट्रीय किशोर कुमार सम्मान से सम्मानित किया गया। दो हज़ार ग्यारह में लाइफ टाइम अचीवमेंट के लिए इसे जी सिने अवार्ड से पुरस्कार सम्मानित किया गया। और दो हज़ार चौदह में भारतीय सिनेमा में उत्कृष्ट योगदान के लिए इसे आईफा अवार्ड से भी सम्मानित किया गया जा चुका है। तो यही था शत्रुघ्न सिन्हा के बायोग्राफी जो मैं आप लोग के साथ शेयर किया एंड उसके बंगलों को टूर करवाया। तो ये ब्लॉग आप लोग को कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे ताकि ऐसे ही वीडियो मैं आप लोग के लिए लाता रहता हूँ। तो फिर मिलते हैं किसी ऐसे ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।